बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं सोहन हलवे की रेसिपी शेयर करूंगी। बाज़ार से भी बेहतर हम घर पर बनाकर इसको तैयार कर सकते हैं। ये एक परफेक्ट रेसिपी है, बाज़ार से भी सस्ता बनकर तैयार होता है और फ्लेवर बिल्कुल बाज़ार जैसा आता है, बल्कि उससे भी ज़्यादा मज़े के बनता है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे समक लेंगे। यहाँ पे 150 ग्राम मैंने समक ली है, यानी कि आप इसको हाफ़ कप ले लें और 250 ग्राम हमने मैदा शामिल की है और वन कप भर कर आप इसमें मैदा शामिल कर दें। तो इसको अच्छे तरीके से पहले मिक्स करना है। अभी हमने आंच ऑन नहीं की, तो आपने इनको पहले दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। फिर इसके अंदर हमने दूध शामिल करना है। दो लीटर हमने दूध शामिल करना है, लेकिन पहले थोड़ा सा हम इसमें शामिल करेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़े से दूध में ये अच्छे से मिक्स हो जाएगी, इसमें कोई गुठली नहीं रहेगी। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो बाकी का रिमेनिंग दूध भी इसमें शामिल कर देंगे और वन लीटर हमें इसमें पानी शामिल करना है। अगर दूध पतला हो तो फिर आप पानी शामिल मत कीजिएगा, दूध ही तीन लीटर आपने शामिल करना है, वरना फिर आप इसको दो लीटर दूध और एक लीटर पानी शामिल करके इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हमने इसकी आंच ऑन करनी है, मीडियम आंच रखनी है और इसको आपने मुसलसल चलाते रहना है जब तक ये पकने ना लग जाए, इसमें बॉयल ना आने लग जाए, वरना ये नीचे लग जाता है, नीचे बैठ जाता है सारा। तो इसलिए आपने वक्फे वक्फे से इसमें चम्मच चलाते रहना है। तो थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप इसमें चम्मच चलाते रहें। ये देखिए ये बिल्कुल पक रहा है, इसमें बॉयल आने वाला है। तो बस आपने इसको हिलाते रहना है। ये देखिए दूध पक रहा है, बस इसको चम्मच चलाते रहें, बस इसको पकाते जाना है और चम्मच इसमें चलाते रहना है। ये देखिए दूध पक रहा है और ये हाफ रह गया है और ख़ुद से ही ये इसके अंदर फुटकियाँ सी बन गई हैं, फट गया ये दूध। तो हमें इसमें लीमू या दही वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर ये आपका दूध ना फटे तो फिर जब आपने हाफ रह जाए ना दूध, फिर आपने इसके अंदर लीमू को शामिल कर देना है या फिर दही डाल के इसको फटा लेना है ताकि बिल्कुल ये सोहन हलवा अच्छा सा मज़े का बने। तो ये देखिए इसको हमने बस पकाते जाना है, चम्मच चलाते रहना है। ये जैसे गाढ़ा सा हो जाएगा, इसका पानी खुश्क हो जाएगा, तब इसके अंदर आपने चीनी शामिल करनी है। पाँच सौ ग्राम यहाँ पे मैंने चीनी शामिल की है। इसको डाल के अच्छे तरीके से पका लेंगे। चीनी का पानी भी इसके अंदर खुश्क कर लेंगे। ये देखिए चीनी भी पिघल चुकी है इसके अंदर, बस इसको हमने खुश्क करना है अब। देखिए ये पक रहा है आहिस्ता आहिस्ता। ये जैसे जैसे पकता जाएगा इसका कलर खुद से ही सोहन हलवे का बनता जाएगा, जैसे सोहन हलवे का कलर होता है। लेकिन अगर इसका कलर ना आए तो फिर आप इसके अंदर थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, आप करना चाहें तो कर लें, वरना स्किप कर दें।
तो इसको डाल के भी हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और उसको मज़ीद पकाते रहना है। अच्छे से जब ये खुश्क हो जाए पानी इसमें तो फिर इसके अंदर हम थोड़ा सा ऑयल शामिल करेंगे और इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे। हाफ़ कप ऑयल का इस्तेमाल किया है तो उसको डाल के अच्छे तरीके से पका लेना है हमने। ये देखिए इसको बस आपने अब चम्मच चलाते रहना है क्योंकि ये नीचे लगेगा, तो बस इसको पकाते जाएं अच्छे तरीके से। ये जैसे जैसे पकता जा रहा है मज़ीद ये इसका अच्छा सा टेक्सचर बनता जा रहा है, बिल्कुल सोहन हलवे जैसा जो हम बाज़ार से ख़रीद कर लाते हैं। देखिए बिल्कुल इसके अंदर लेसदार सा बन रहा है ये, जिस तरीके का चीड़ सा हमारा सोहन हलवा होता है बाज़ार वाला, बिल्कुल वैसा ही बन रहा है। तो बस आपने इसको चलाते रहना है चम्मच और अच्छे तरीके से इसको हमने पका लेना है। जब ये अच्छे से पक जाए, इस तरीके से ये इसका मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा सा हो जाए तो फिर आपने इसको डिश आउट कर लेना है। ऑयल पहले लगा लेना है ट्रे पे, फिर इसको अच्छे तरीके से फैला देना है। अच्छे से इसको फैला देंगे और फिर इसके ऊपर ड्राई फ्रूट अपनी पसंद के डाल देंगे। अब मैंने कोकोनट और बादाम डाला है, अब इसके ऊपर पिस्ता अखरोट जो भी डालना चाहें तो इसको हल्का सा ऐसे टैप कर लेंगे। अब इसको सेट होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए तकरीबन सात से दस घंटे आपने इसको छोड़ देना है, बिल्कुल अच्छे तरीके से ये सख्त हो जाएगा। तो इसको फिर हमने इसको शेप दे देनी है। इस तरीके से इसकी टुकड़ियाँ काट लेंगे। ये देखिए बिल्कुल बाज़ार जैसा सोहन हलवा बनकर तैयार है। कलर में, टेक्सचर में बिल्कुल बाज़ार जैसा बना है, टेस्ट भी बिल्कुल बाज़ार जैसा है, उससे भी अच्छा मज़े का बना है घर पर, और बहुत ही सस्ता बन जाता है और बहुत ही मज़े का बनता है। इसको बनाने में कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और ये कम खर्चे में ही बहुत अच्छा और बहुत ज़्यादा बनकर तैयार होता है। टेस्ट भी बिल्कुल बाज़ार जैसा बनता है। तो चलिए आप भी इस रेसिपी को बनाएं, ट्राई करें। ये देखिए आपको एक मैं तोड़ कर भी दिखा देती हूँ, बिल्कुल बाज़ार जैसा ये बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी इस रेसिपी को बनाएं, ट्राई करें, इंजॉय करें, बहुत ही मज़े का बनता है। तो अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा कैसे लगी है रेसिपी। वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।